हेलो गुड वार्णिंग ओल अफ यू आज मैं आपको फिर की बिनाना सिखाऊंगे तो उसके लिए हम जरूरी है कि तीन ऐसे भी कोई भी कागज हमारे पास जो रब कागज होते हैं उनकी लंबाई चोड़ाई तीन लेंगे और उनकी बराबर बराबर होगी ठीक है फिर मैं स ऐसे फोल्ड करेंगे और फिर ऐसे इसको फोल्ड करेंगे फिर दूसरी को भी ऐसे ही सेम फिर ऐसे और फिर इसको ऐसे ये है तौसर तीसरी को भी ऐसे ही और फिर ऐसे, तीनों को हमने ऐसे बना के, ऐसे मोड लिया, उसके बाद हम नोट लगाने सीखेंगे, इसको इसमें डालेंगे, ऐसे, और जो ये तीसरी हमारी पट्टी है, इसको ऐसे लेंगे, ऐसे करके ये एक नोट बनेगी, और इसके बीच में से निकाल लेंगे, ऐसे, थोड़ा-थोड़ा इसको खीचेंगे, थोड़ा-थोड़ा खीच के पास लेके आएंगे, इसको ऐसे, इसको ऐसे, इसको ऐसे, थोड़ा-थोड़ा इसको पास लेके आएंगे, ये ऐसे, ये हमा ये घर में जो हमारे कागज आउट ओफ यूज हैं उससे बनाएं और ये फिर पंखे के नीचे ऐसे चलाएं बच्चों को दें बच्चे बहुत मज़ा करेंगे पड़ाई के साथ साथ ये भी जरूरी है बाद में वो सीख लेंगे कि ये फिर की जो है पंखे के नीचे ही क्यो चलती है इधर उधर जाने से फिर की रुख जाएगी तो मेरी आप से रिक्वास्ट है कि प्लीज ऐसा बच्चों को जरूर करने को दें और अगर आपको कोई दिक्कत है मुझसे फिर से कॉंटेक्ट करें धन्यवाद